नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने YouTube channel future goals में। मैं ज्योति गुप्ता आप लोगों को शब्द रूप पढ़ा रही हूँ। तो इस शब्द रूप में इकारांत पुल्लिंग शब्द रूप इस वीडियो में हम पढ़ेंगे। तो इकारांत किसे कहते हैं? तो जिन शब्दों के अंत में ई होता है, जिन शब्दों के अंत में ई होता है उसे क्या कहते हैं? इकारांत शब्द कहते हैं। जैसे कि ये हरि, कवि और अग्नि। तो हरि के अंत में क्या है? ई है। कवि के अंत में ई है और अग्नि के अंत में ई है। तो इन शब्दों को क्या कहेंगे? इकारांत शब्द कहेंगे। हरि, कवि और अग्नि इकारांत पुल्लिंग शब्द हैं। तो हरि शब्द रूप किस प्रकार से बनते हैं? तो हरि शब्द रूप होते हैं जैसे कि प्रथमा विभक्ति एक वचन में होता है हरि, द्विवचन में होता है हरि और बहुवचन में होता है हरिया। द्वितीय विभक्ति में होता है हरिम, हरि, हरीन। तृतीया में होता है हरिणा, हरिभ्याम, हरिभि। चतुर्थी में होता है हरिये, हरिभ्याम, हरिभ्यः। पंचमी में होता है हरे, हरिभ्याम, हरिभ्यः। और षष्ठी में होता है हरे, हर्योः, हरिणाम। सप्तमी में होता है हरौ और द्विवचन में हर्योः और बहुवचन में हरिषु। संबोधन में क्या होता है? हे हरे, हे हरि और हे हरिया बहुवचन में। तो संबोधन जो होता है वह प्रथमा विभक्ति के समान ही होता है। तो हरि, हरि, हरिया, हरिम, हरि, हरीन, हरिणा, हरिभ्याम, हरिभि, हरिये, हरिभ्याम, हरिभ्यः। पंचमी में है हरेः, हरिभ्याम, हरिभ्यः। षष्ठी है हरेः, हर्योः, हरिणाम। सप्तमी है हरौ, हर्योः, हरिषु। और संबोधन में क्या होता है? हे हरे, हे हरि और हे हरिया। इसमें होता क्या है? द्विवचन में जो होते हैं प्रथमा विभक्ति द्विवचन और द्वितीय विभक्ति द्विवचन, दोनों में एक समान शब्द होते हैं, दोनों में रूप एक समान होते हैं। प्रथमा विभक्ति द्विवचन में और द्वितीय विभक्ति द्विवचन में, दोनों में हरि का हरि बनता है, यानी कि दीर्घ ई की मात्रा होती है। और तृतीया विभक्ति द्विवचन, चतुर्थी विभक्ति द्विवचन और पंचमी विभक्ति द्विवचन, ये तीनों रूप एक समान होते हैं, एक समान ही इसमें होते हैं। प्रथमा और द्वितीय द्विवचन में एक समान होते हैं, तृतीय विभक्ति, चतुर्थी विभक्ति और पंचमी विभक्ति द्विवचन में एक समान शब्द रूप होते हैं। उसी प्रकार षष्ठी विभक्ति और सप्तमी विभक्ति द्विवचन में एक समान रूप होते हैं। जैसे कि प्रथमा विभक्ति द्विवचन में है हरि और द्वितीय विभक्ति द्विवचन में भी है हरि, यानी कि दीर्घ ई की मात्रा लगी है। उसके बाद आता है तृतीय विभक्ति द्विवचन में हरिभ्याम, चतुर्थी द्विवचन में हरिभ्याम, पंचमी द्विवचन में हरिभ्याम, यानी कि तीनों रूप द्विवचन के एक समान होते हैं। उसी प्रकार आता है षष्ठी विभक्ति और सप्तमी विभक्ति। तो षष्ठी विभक्ति द्विवचन में होता है हर्योहो और सप्तमी विभक्ति द्विवचन में भी होता है हर्योहो। इसके बाद आता है पंचमी विभक्ति और षष्ठी विभक्ति एक वचन। पंचमी विभक्ति एक वचन में भी होता है हरे हे और षष्ठी विभक्ति एक वचन में होता है हरे हे, यानी कि दोनों में एक समान शब्द होते हैं या एक समान रूप होते हैं। तो यहाँ भी होता है हरे हे पंचमी एक वचन में और षष्ठी एक वचन में भी होता है हरे हे, और इन दोनों में क्या लगता है, विसर्ग लगता है। इसके बाद आता है जैसे कि है ये चतुर्थी विभक्ति बहुवचन और पंचमी विभक्ति बहुवचन में एक समान शब्द होते हैं। चतुर्थी बहुवचन में क्या है, हरिभ्या है, और पंचमी बहुवचन में क्या है, हरिभ्या है, यानी कि दोनों में एक समान है। तो प्रथमा द्विवचन और द्वितीय द्विवचन में होता है हरि और द्वितीय द्विवचन में भी होता है हरि, और तृतीया द्विवचन में हरिभ्याम, चतुर्थी द्विवचन में हरिभ्याम और पंचमी द्विवचन में हरिभ्याम होता है। और षष्ठी द्विवचन में होता है हर्योहो और सप्तमी द्विवचन में भी होता है हर्योहो। और प्रथमा विभक्ति में यानी पंचमी विभक्ति में एक वचन में होता है हरे और षष्ठी विभक्ति एक वचन में भी होता है हरे है। प्रथमा विभक्ति एक वचन में होता है हरि ही और द्विवचन में होता है हरि, यानी कि दीर्घ ई की मात्रा लगती है। और हरिणाम में भी क्या होता है, दीर्घ ई की मात्रा लगती है। हरि में दीर्घ ई की मात्रा हरिणाम में लगती है, यानी कि षष्ठी विभक्ति बहुवचन में और प्रथमा विभक्ति द्विवचन, द्वितीय विभक्ति द्विवचन और द्वितीय विभक्ति बहुवचन में भी दीर्घ ई की मात्रा लगती है हरि में। तो ये है हरि के शब्द रूप। इसी प्रकार से हम कवि, अग्नि यानी कि इकारांत पुल्लिंग शब्द रूप जो बनाएंगे वो इसी प्रकार से बनेंगे। एक शब्द रूप हम याद कर लेते हैं तो उसी के आधार पर इकारांत पुल्लिंग के जितने भी शब्द रूप हैं वो हम बना सकते हैं। जैसे कि है कवि, कवि का बनाना है तो यहाँ पर हो जाएगा कवि ही, क्या हो जाएगा कवि ही। यहाँ हो जाएगा द्वितीय द्विवचन में कवि और बहुवचन में क्या होगा कव यह, क्या हो जाएगा कवयः। उसी प्रकार है द्विवचन यानी द्वितीय विभक्ति एक वचन में है तो यहाँ हो जाएगा कविम, कविम हो जाएगा और द्विवचन में भी कवि रहेगा और बहुवचन में हो जाएगा कवीन, यानी कि दीर्घ ई की मात्रा लगेगी तो हो जाएगा कवीन। तृतीय विभक्ति एक वचन में क्या होगा कविना, क्या होगा कविना। यहाँ पर रा नहीं होगा क्योंकि रा और शा के बाद में यदि ना हो तो वहाँ पर रा आदेश हो जाता है, इसलिए यहाँ पर है हरिणा। लेकिन यहाँ पर कवि में क्या होगा, तृतीय विभक्ति एक वचन में होगा कविना। यहाँ है हरिभ्याम तो हो जाएगा कविभ्याम, क्या हो जाएगा कविभ्याम।
बहुवचन में कवि भी, बहुवचन में हो जाएगा कवि भी। उसके बाद है चतुर्थी विभक्ति एक वचन, इसमें है हरिये, हरि चतुर्थी विभक्ति एक वचन में होता है हरिये, और कवि चतुर्थी विभक्ति एक वचन में हो जाएगा कव ये, क्या हो जाएगा? कवये। और यहाँ पर हो जाएगा कविभ्याम, यहाँ हो जाएगा कविभ्यः, कविभ्यः। उसके बाद आता है पंचमी विभक्ति। तो पंचमी विभक्ति एक वचन में क्या हो जाएगा? कवे। हरे है तो हो जाएगा कवे, और यहाँ हो जाएगा कविभ्याम, यहाँ हो जाएगा कविभ्यः। उसके बाद है षष्ठी विभक्ति में क्या है? हरे है, और यहाँ भी हो जाएगा हरे। षष्ठी में क्या हो जाएगा? हरे, यानी कि पंचमी विभक्ति एक वचन और षष्ठी विभक्ति एक वचन एक समान होंगे तो हो जाएगा कवे। और द्विवचन में है हर्योः, तो यहाँ हो जाएगा कव्योः, क्या हो जाएगा? कव्योः। और बहुवचन में होगा कवि नाम, क्या हो जाएगा बहुवचन में? षष्ठी विभक्ति बहुवचन में होगा कवि नाम। और सप्तमी विभक्ति एक वचन में है हरौ, तो यहाँ क्या हो जाएगा? कवौ, क्या हो जाएगा? कवौ। और द्विवचन में कव्योः, बहुवचन में कविषु, बहुवचन में कविषु। फिर संबोधन में हे कवि, हे कवि, हे कवय। तो इस प्रकार से एक शब्द रूप हम याद कर लेते हैं तो उसी के आधार पर, उसी यानी कि इकारांत हो तो उसी के आधार पर इकारांत के सभी शब्द रूप हम लिख सकते हैं, याद कर सकते हैं। जैसे कि है हरि हरि हरिया, तो हो जाए कवि कवि कवया हो गया। हरिम हरि हरीन है तो कविम कवि और कवीन हो गया। फिर है हरिणा हरिभ्याम हरिभी, तो हो जाएगा कविना कविभ्याम कविभी। फिर है हरिये हरिभ्याम हरिभ्य, तो हो जाएगा कवये कविभ्याम कविभ्यः। उसके बाद है हरे आता है तो यहाँ हो जाएगा कवेह, कवेह कविभ्याम और कविभ्यः। उसके बाद आता है षष्ठी एक वचन में भी होगा कवेह और कव्योः कवि नाम। सप्तमी में होगा कवौ कव्योः कविषु। और उसके बाद संबोधन में हे कवि, हे कवि और हे कवयः। तो ये है इकारांत पुल्लिंग के शब्द रूप। तो दोस्तों यदि आप लोगों को ये वीडियो पसंद आया हो तो प्लीज़ लाइक करें, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।